Welcome to Mastermind of GK. एक बार फिर से आप लोग का स्वागत है Mastermind Of Gk में। फ्रेंड्स, आज हम लोग प्राचीन इतिहास का पार्ट फोर देखेंगे। अभी हम लोग घटना चक्र के सार संग्रह देख रहे हैं, ठीक है फ्रेंड्स। और सार संग्रह में हम लोग प्राचीन इतिहास देख रहे हैं, तो इसके पहले इससे संबंधित तीन वीडियो अपलोड कर दिया है, नहीं देखे हैं तो देख लीजिएगा फ्रेंड्स। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिएगा, दोस्तों में शेयर करिएगा फ्रेंड्स। और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबा दीजिएगा। ये सभी जो प्रश्न है फ्रेंड्स आपका Bihar police fireman के साथ साथ आपका बिहार दरोगा पीटी एग्जाम के साथ साथ रेलवे ग्रुप डी के लिए भी काफ़ी महत्वपूर्ण है, तो आप लोग सभी लोग जरूर देखिएगा वीडियो। तो चलिए आज का पहला पॉइंट देखिए क्या कह रहा है कि विलियम जोन्स पहले विद्वान थे जिन्होंने सैंड्रोकोटस, ठीक है, सैंड्रोकोटस की पहचान मौर्य शासक चंद्रगुप्त मौर्य से की, ठीक है। तो विलियम जोन्स पहले विद्वान थे जिन्होंने सैंड्रोकोटस की पहचान किसमें, मौर्य शासक चंद्रगुप्त मौर्य से की। दूसरा पॉइंट है एरियन तथा प्लूटार्क ने चंद्रगुप्त मौर्य को एंड्रोकोटस के रूप में वर्णित किया है। किसने? तो एरियन तथा प्लूटार्क ने चंद्रगुप्त को एंड्रोकोटस के रूप में वर्णित किया है। अगला देखिए पॉइंट, अगला है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स कि प्रमुख भारतीय शासक तथा उनकी उपाधियां, ठीक है। ये देखिए क्वेश्चन पूछा जाता है कि कौन सा शासक ने कौन सा उपाधि धारण की थी, तो सभी को याद कर लीजिएगा। बिंदुसार जो आपका चंद्र, बिंदुसार जो अशोक के पिता थे फ्रेंड्स, उनको अमित्र घात कहा जाता था, ठीक है। बिंदुसार की उपाधि क्या है? तो अमित्र घात के नाम से जाना जाता है। अशोक को क्या क्या कहा जाता था? तो देवनाम प्रिय या प्रियदर्शी भी कहा जाता है, ठीक है। क्वेश्चन इस तरह से पूछा जाता है कि देवनाम प्रिय के नाम से कौन जाने जाते थे या किनका उपाधि है? तो अशोक का। समुद्रगुप्त को कृतांत परशु कहा जाता था, ठीक है। समुद्रगुप्त है जो कौन सा उपाधि धारण किए थे? तो कृतांत परशु। चंद्रगुप्त पर प्रथम को महाराजा धीराज की उपाधि धारण की थी फ्रेंड्स, ठीक है। चंद्रगुप्त प्रथम है जो कौन सा उपाधि धारण की थी? तो महाराजा धीराज ने। चंद्रगुप्त द्वितीय को विक्रमादित्य और हर्षवर्धन ने जो शिलादित्य की उपाधियां धारण की थी और कनिष्क को देवपुत्र, ठीक है। इंपॉर्टेंट ये देखिए पूछा जाता है, बार बार रिपीट होता है। ये शिलादित्य किसे कहा जाता है, किसका उपाधि है? तो हर्षवर्धन का है। देवपुत्र किसका उपाधि है? तो आपका कनिष्क का है, ठीक है। चलिए अगला पॉइंट को देखते हैं। अगला पॉइंट आपका है जस्ट जस्टिसन ने सैंड्रोकोटस सैंड्रोकोटस ने चंद्रगुप्त मौर्य और सिकंदर महान की भेंट का उल्लेख किया है, ठीक है, याद रखिएगा। तो सैंड्रोकोटस के नाम से आपका देखिए यहाँ कोष्ट में लिखा हुआ है, तो वो आपका चंद्रगुप्त मौर्य को ही सैंड्रोकोटस कहा जाता था। और किसने कहा था फ्रेंड्स पहले देख चुके हैं। तो कह रहा है कि जस्टिस ने सेंड्रोकोटस अर्थात चंद्रगुप्त मौर्य और सिकंदर महान की भेंट का उल्लेख किया है, ठीक है। सिकंदर और चंद्रगुप्त मौर्य जो भेंट किए थे उसके बारे में किसने उल्लेख किया है? तो जस्टिन्स ने किया है। कौटिल्य, जिसका क्या कहते हैं चाणक्य भी कहा जाता है, द्वारा मौर्य काल में रचित अर्थशास्त्र शासन के सिद्धांतों की पुस्तक है। अर्थशास्त्र में पंद्रह अभिकरण है। देखिए दोनों पॉइंट आपको पूछा जाता है। सबसे पहले तो ये पूछा जाता है फ्रेंड्स आपका कि अर्थशास्त्र जो कौटिल्य का अर्थशास्त्र है वो किससे संबंधित पुस्तक है? तो शासन के सिद्धांतों की पुस्तक है, ठीक है। यानी अर्थशास्त्र में शासन के सिद्धांतों का वर्णन मिलता है। और जो कौटिल्य का अर्थशास्त्र है उसमें कितने अभिकरण है टोटल, तो पंद्रह अभिकरण है, याद रखिएगा। अर्थशास्त्र में कितने हैं, तो पंद्रह अभिकरण है। अगला पॉइंट आपका है कि अर्थशास्त्र में राज्य के सप्तांक सिद्धांत, राजा, अमात्य, जनपद, दुर्ग, कोष, दंड एवं मित्र की सर्वप्रथम व्याख्या मिलती है, ठीक है। किसमें, तो अर्थशास्त्र में। पूछा जा सकता है कि सप्तांक सिद्धांत जो राजा, अमात्य, जनपद, दुर्ग, कोष, दंड एवं मित्र की व्यवस्था की सर्वप्रथम व्याख्या किसमें मिलती है, तो अर्थशास्त्र में। अर्थशास्त्र किसके द्वारा लिखा गया है, तो चाणक्य द्वारा, और ये शासन के सिद्धांत से संबंधित पुस्तक है। अगला, बिहार में पटना यानी पाटलिपुत्र के समीप समीप बुलंदी बाग एवं कुम्रहार में की गई खुदाई से मौर्य काल के लकड़ी के विशाल भवनों का अवशेष प्रकाश में आया है, ठीक है, याद रखिएगा। बिहार पटना में के समीप में कहाँ, बुलदे बुलंदी बाग से, ठीक है, वहाँ से क्या मिला है, बुलंदी बाग एवं कुम्रहार में, बुलंदी बाग और कुम्रहार में की गई खुदाई से मौर्य काल के लकड़ी के विशाल भवनों का अवशेष प्रकाश में आए हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, ये भी याद रखिएगा आपका कि जो आपका प्रमुख राजवंश, संस्थापक एवं राजधानियाँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। पूछा जाता है कि कौन सा वंश के कौन संस्थापक थे, उनकी राजधानी कहाँ थी। हर्यक वंश के संस्थापक बिंबिसार थे, बिंबिसार इन्हों इनकी राजधानी कहाँ थी, तो राजगिरी थी। मौर्य वंश के संस्थापक चंद्रगुप्त मौर्य थे, इनकी राजधानी कहाँ, पाटलिपुत्र। शुंग वंश के संस्थापक कौन थे, तो पुष्यमित्र शुंग थे, इनकी राजधानी कहाँ थी, तो पाटलिपुत्र थी। सातवाहन वंश फ्रेंड्स, जिन्होंने शीशों के सिक्का चलाया था, इसके संस्थापक सिमुक थे और इनकी राजधानी कहाँ थी, प्रतिष्ठान थी। गुप्त वंश के संस्थापक श्रीगुप्त थे, इनकी राजधानी कहाँ थी, पाटलिपुत्र थी। वर्धन वंश के संस्थापक पुष्यभूति को माना जाता है, इसका राजधानी कहाँ था, वर्धन वंश का थानेश्वर था। अगला पॉइंट को देखिए फ्रेंड्स कि गहड़वाल वंश के संस्थापक कौन था, चंद्रदेव था, इसकी राजधानी कहाँ था, कनौज था। पल्लव वंश के संस्थापक सिंह विष्णु थे, इनके राजधानी कांचीपुरम। पूछा जाता है बार बार पल्लव वंश, पल्लव वंश की राजधानी कहाँ थी, कांचीपुरम। राष्ट्रकूट वंश के संस्थापक कौन थे फ्रेंड्स, तो दंती दुर्ग थे और इनका जो राजधानी कहाँ थी, तो मान्य खेट थी। ये सभी इंपॉर्टेंट आपका है फ्रेंड्स, ये सभी को याद कर लीजिएगा। हो सकता है फ्रेंड्स आप वीडियो को पॉज कर करके एक दो बार बढ़िया अच्छी तरह से आप यहाँ पर रिवीजन कर सकते हैं, ठीक है। एक बार दो बार यहाँ पर वीडियो को पॉज कर करके आप रिवीजन करके याद कर लीजिएगा। अगला पॉइंट को देखते हैं फ्रेंड्स कि चंद्रगुप्त मौर्य ने दक्षिण भारत की विजय प्राप्त की थी। दक्षिण भारत की विजय चंद्रगुप्त मौर्य ने प्राप्त की थी। जैन एवं तमिल साक्ष्य भी चंद्रगुप्त मौर्य की दक्षिण विजय की पुष्टि करते हैं, ठीक है। कहने का मतलब है कि दक्षिण भारत की विजय चंद्रगुप्त मौर्य ने प्राप्त की थी, इसका मतलब कि पुष्टि कौन करता है, तो जैन एवं तमिल साक्ष्य है जो इसका पुष्टि करता है। चंद्रगुप्त मौर्य ने सिकंदर के साम्राज्य के पूर्वी भाग के शासक सेल्यूकस की आक्रमणकारी सेना को 305 ईस्वी में परास्त किया था, ठीक है। चंद्रगुप्त मौर्य ने सिकंदर के साम्राज्य के पूर्वी भाग के शासक सेल सेल्यूकस की आक्रमणकारी सेना को 305 ईस्वी में परास्त किया था।
अगला पॉइंट आपका फ्रेंड्स दो सौ उनहत्तर ईस्वी के लगभग अशोक का राजा अभिषेक हुआ था, ठीक है। अशोक किसके बेटा था सभी पता है, बिंदुसार के, मौर्य वंश से संबंधित है। अशोक के अभिलेखों में सर्वत्र उसे देवनाम प्रिय, देवाना या प्रियदर्शी, प्रियदर्शी कहा गया है। अभी हम लोग उपाधि में देखे थे फ्रेंड्स, उपाधियां था तो देवनाम प्रिय, देवनाम प्रिय, प्रिय और देवाना और प्रिय, प्रियदर्शी है जो किसका उपाधि है, तो आपका अशोक का ही उपाधि है कहा गया है, जिसका अर्थ क्या होता है, देवताओं का प्रिय, ठीक है। देवनाम, देवनामा प्रिय और देवाना और प्रियदर्शी का मतलब क्या होता है, देवताओं का प्रिय या देखने में सुंदर। पुराणों में उसे अशोकवर्धन कहा गया है, ठीक है। यानी पुराणों में इसको क्या क्या है, अशोक को कहा गया, अशोकवर्धन भी कहा गया है। दशरथ भी अशोक की तरह देवनाम प्रिय की उपाधि धारण करता था, दशरथ, ठीक है। अशोक के अभिलेखों में रज्जुक नामक अधिकारी का उल्लेख मिलता है, ठीक है। देखिए अशोक के जो अभिलेख है उसमें रज्जुक नामक अधिकारी का उल्लेख मिलता है। पूछा जाता है कि रज्जुक नामक अधिकारी का उल्लेख किसके में मिलता है, तो अशोक के अभिलेख में मिलता है। रज्जुकों की स्थिति आधुनिक जिलाधिकारी जैसी थी, जिसे राजस्व तथा न्याय दोनों क्षेत्रों में अधिकार प्राप्त थे, ठीक है। ये रज्जुक था जो फ्रेंड्स किससे संबंधित था फ्रेंड्स, तो राजस्व तथा न्याय दोनों क्षेत्र में अधिक अधिकार इसको प्राप्त था। अगला पॉइंट को देखते हैं फ्रेंड्स कि मौर्य काल में व्यापारिक काफिलों यानी कारवां को सा, सार्थवाह की संज्ञा दी गई थी। मौर्य काल में व्यापारिक जो काफिला था, जो कारवां था, उसको क्या किसी की संज्ञा दी गई थी, तो सार्थवाह की संज्ञा दी गई थी। अगला पॉइंट है फ्रेंड्स कि सारनाथ स्तंभ का निर्माण अशोक ने करवाया था। जी सभी को पता होगा सारनाथ स्तंभ का निर्माण किसने, अशोक ने करवाया था। बौद्ध धर्म ग्रहण करने के उपरांत अशोक ने आखेट तथा बिहार यात्राएं रोक दी तथा उनके स्थान पर धर्म यात्राएं प्रारंभ की थी, ठीक है। जब बौद्ध धर्म ये ग्रहण कर लिए थे तो आखेट और बिहार यात्राएं को रोक कर करके धर्म यात्राएं प्रारंभ की थी। इतिहासकार विसेंट आर्थर स्मिथ ने अपनी पुस्तक इंडियन लीजेंड ऑफ अशोक में साहित्य साक्ष्यों के आधार पर उपगुप्त के साथ अशोक की धम्म यात्रा का क्रम इस प्रकार दिया, दिया है। लुम्बिनी, उसके बाद कपिलवस्तु, उसके बाद बोधगया, फिर सारनाथ और कुशीनगर और श्रावस्ती। अगला पॉइंट है फ्रेंड्स आपका कि कालसी, गिरनार और मेरठ के अभिलेख ब्राह्मी लिपि में है। याद रखिएगा कालसी, गिरनार और मेरठ के जो अभिलेख है कौन सी लिपि में है, तो ब्राह्मी लिपि में है। अशोक के अभिलेखों का विभाजन तीन वर्गों में किया जा सकता है। इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, बहुत इंपॉर्टेंट, याद रखिएगा। अशोक के जो अभिलेख है कितने, तीन वर्गों में विभाजित किया जा सकता है, शिलालेख, स्तंभ लेख तथा गुहालेख। अशोक के शिलालेख देख लेते हैं, तो अशोक के शिलालेख है आपका, अशोक के शिलालेख जो प्रमुख प्रमुख है फ्रेंड्स, उसमें देखिए क्या क्या वर्णन है दिया हुआ है आपका, तो याद रखिएगा। प्रथम शिलालेख में अशोक का क्या है, तो पशु बलि की निंदा। ये पूछा जाता है बार बार कि अशोक के किस शिलालेख से ज्ञात होता है पशु बलि की निंदा के बारे में। तो देखिए प्रथम का जो अशोक के जो प्रथम शिलालेख है उसमें क्या किससे संबंधित है, तो पशु बलि की निंदा से। दूसरा शिलालेख में मनुष्य एवं पशु की चिकित्सा से। तीसरा शिलालेख में अधिकारियों का पांचवें वर्ष दौरा के। पांचवा शिलालेख में है धर्म महा मात्रों की नियुक्ति से। छठा शिलालेख है फ्रेंड्स आत्मनियंत्रण की रक्षा से। ग्यारहवां शिलालेख है धम्म की व्याख्या से। और सबसे इंपॉर्टेंट है जो तेरहवां, तेरहवां शिलालेख से कलिंग युद्ध का वर्णन मिलता है, वर्णन मिलता है। बार बार पूछा जाता है कि अशोक के किस शिलालेख से कलिंग युद्ध के बारे में वर्णन मिलता है, तो तेरहवां से। और एक अपना ये भी पूछा जाता है फ्रेंड्स कि पशु बलि की निंदा है जो किसमें है, तो आपका प्रथम शिलालेख से जानकारी इसकी मिलती है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर है चौदह शिलालेख, चौदह विभिन्न लेखों का एक समूह है, ठीक है। शिलालेख है जो चौदह विभिन्न लेखों का एक समूह है जो आठ भिन्न भिन्न स्थानों से प्राप्त हुए हैं। अब देख लेते हैं फ्रेंड्स शिलालेख क्या है, चौदह विभिन्न लेखों का एक समूह है जो आठ भिन्न भिन्न स्थानों से प्राप्त है। कौन सा आ, सॉरी एक मिनट फ्रेंड्स, यहाँ पर लिखा चौदह शिलालेख चौदह विभिन्न लेखों का एक समूह है जो आठ भिन्न भिन्न स्थानों से प्राप्त हुए हैं। जी हाँ, जो शिलालेख है वो चौदह विभिन्न लेखों का एक समूह है और कितने जगह से सब प्राप्त हुए थे, तो आठ भिन्न भिन्न स्थानों से प्राप्त हुए थे। चलिए फ्रेंड्स ये देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। प्रमुख भारतीय दर्शन एवं उसके संस्थापक, एक क्वेश्चन पूछा जाता है। न्याय दर्शन के प्रतिपादक या संस्थापक कौन थे? न्याय दर्शन के महर्षि गौतम, सांख्य दर्शन के महर्षि कपिल, मीमांसा दर्शन के महर्षि जैमिनी और योग दर्शन के आपका पतंजलि पतंजलि और वैशेषिक दर्शन के महर्षि कणाद। इसको आप वीडियो को पॉज करके एक बार रिपीट कर लीजिएगा, याद कर लीजिएगा। चलिए अगला पॉइंट आपका है फ्रेंड्स, अशोक के अधिकांश अभिलेख प्राकृतिक भा, भाषा एवं ब्राह्मी लिपि में लिखे गए हैं। केवल दो अभिलेख साहब शाहबाजगढ़ी एवं मानसेहरा, ठीक है, मानसेहरा की लिपि ब्राह्मी न होकर खरोष्ठी है। देखिए इसको बहुत इंपॉर्टेंट है, याद लिखिएगा। जो अशोक के अधिकांश अभिलेख है वो प्राकृतिक भाषा और ब्राह्मी लिपि में लिखे गए हैं, लेकिन दो अभिलेख है जो कौन कौन है, शाहबाजगढ़ी और मानसेहरा, जो लिपि ब्राह्मी ना होकर करके खरोष्ठी लिपि है, ठीक है। अब बाकी जो अधिकांश का उसका लिपि ब्रह्म ब्राह्मी लिपि है। अगला पॉइंट आपका फ्रेंड्स की तक्षशिला से आर्मेइक लिपि में लिखा गया एक भग्न अभिलेख सरेकुना नामक स्थान से यूनानी तथा आर्मेइक लिपियों में लिखा गया द्विभाषीय यूनानी एवं सीरियाई भाषा अभिलेख तथा लंगमान नामक स्थान से अरमेइक लिपि में लिखा गया अशोक का अभिलेख प्राप्त हुआ है। अगला पॉइंट को देखिए फ्रेंड्स, जेम्स प्रिंसेप, ठीक है, जेम्स प्रिंसेप को अशोक के अभिलेखों को पढ़ने का श्रेय हासिल है। सर्वप्रथम आपका यही है, जेम्स प्रिंसेप ने अशोक के शिलालेख को पढ़ा था। प्राचीन भारत में खरोष्ठी लिपि दाएं से बाएं लिखी जाती थी। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिएगा। जो प्राचीन भारत में खरोष्ठी लिपि कैसे लिखी जाती थी, तो दाएं से बाएं। अशोक ने अपने राज्याभिषेक के बीसवें वर्ष लुम्बिनी की यात्रा की थी। एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि लुम्बिनी की यात्रा है जो अशोक कब किए थे, तो अशोक ने राज्याभिषेक के, के में बीसवें वर्ष लुम्बिनी की यात्रा किए थे। अशोक ने बुद्ध की जन्मभूमि होने के कारण लुम्बिनी ग्राम का धार्मिक कर माफ कर दिया, भूराजस्व एक बटा छः से घटाकर एक बटा आठ कर दिया, ठीक है।
अगला पॉइंट है फ्रेंड्स, अशोक के तेरहवें शिलालेख से कलिंग युद्ध के संदर्भ में स्पष्ट साक्ष्य मिलता है, पहले भी हम लोग देख चुके हैं। अशोक के दीर्घ शिलालेख बारहवीं में सभी संप्रदाय के सार की वृद्धि होने की कामना की गई है तथा धार्मिक सहिष्णुता हेतु उपाय बताए गए हैं। कई में? बारहवें दीर्घ शिलालेख बारहवें में। अगला पॉइंट है फ्रेंड्स, अशोक के दूसरे एवं तेरहवें शिलालेख में संगम राज्य राज्यों चोल, पांड्य, सती सतीपुत एवं केरलपुत सहित ताम्रपर्णी जिसको कहा श्रीलंका का की सूचना मिलती है, ठीक है, अशोक के दूसरे और तेरहवें शिलालेख से। अगला पॉइंट को देखते हैं फ्रेंड्स कि मौर्य शासक अशोक के तेरहवें शिलालेख से यह ज्ञात होता है कि अशोक के पांच यवन राजाओं के साथ मैत्री संबंध थे। तो देखिए ये भी इंपॉर्टेंट है, मौर्य मौर्य शासक अशोक के तेरहवें अभी शिलालेख से यह ज्ञात होता है क्या कि अशोक के पांच यवन राजाओं के साथ क्या मैत्रीपूर्ण संबंध थे, जिनमें अंतियोक, ठीक है, यानी एंटियोकस द्वितीय थियोस सीरिया का शासक, इससे फिर है तुर्मय या तुर्माय टा, टालेमी द्वितीय फिलाडेल्फस मिस्र का राजा से, तीसरा में है अंतकीनी यानी एंटीगोनस गोनातास मेसिडोनिया या मकदूनिया का राजा से, फिर है मग यानी साइरिन का शासक से, फिर अली सुंदर यानी कि अलेक्जेंडर एपाई एपायरस या एपिरस का राजा से। पांच से इसका मैत्रीपूर्ण संबंध था अशोक का। ये जानकारी आपका अशोक के तेरहवें शिलालेख से ज्ञात होता है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट ये बन रहा है यहाँ पर, ठीक है, कि अशोक के पांच यवन राजाओं के साथ कैसे संबंध थे, मैत्री संबंध थे, तो अशोक के तेरहवें शिलालेख से ज्ञात होता है, ये याद रखिएगा। अगला पॉइंट है मेगास्थनीज, जो सेल्यूकस निकेटर द्वारा चंद्रगुप्त मौर्य की राज्य सभा में भेजा गया यूनानी राजदूत था। क्वेश्चन पूछा जाता है फ्रेंड्स कि मेगास्थनीज है जो <clears throat> किसका थी राजदूत था, तो सेल्यूकस निकेटर का था, जिसको आपका चंद्र चंद्रगुप्त मौर्य के राज्य में भेजा गया था, ठीक है। ये कहाँ का था, यूनानी का था। मेगास्थनीज ने तत्कालीन भारतीय समाज को सात श्रेणियों में विभाजित किया था, ये पूछा जाता है, ठीक है। जो मेगास्थनीज यहाँ आया था फ्रेंड्स चंद्रगुप्त को मौर्य में सेल्यूकस निकेटर के राजदूत बनकर करके, तो भारतीय समाज के सात वर्गों में विभाजित किया था, जो इस प्रकार है, देखिए याद कर लें। दार्शनिक एक हो गया, कृषक, पशुपालक, कारीगर, योद्धा और निरीक्षक एवं मंत्री। यही सात श्रेणियों में भारतीय समाज को मेगास्थनीज ने बांटा था। अगला पॉइंट है आपका फ्रेंड्स कि मेगास्थनीज भारतीय समाज में दास प्रथा के प्रचलित होने का उल्लेख नहीं करता है। मेगास्थनीज है जो दास प्रथा के जो प्रचलित था उसका उल्लेख नहीं करता है। आगे अशोक के अभिले अभिलेखों में मौर्य साम्राज्य के पांच प्रांतों का नाम मिलते हैं, ठीक है। अशोक के जो अभिलेख में मौर्य साम्राज्य के कितने पांच प्रांतों का नाम मिलते हैं, ये पांच प्रांत है, उनका राजधानी ये भी याद रखिएगा। उत्तरापथ की राजधानी तक्षशिला, अवंतिरट अवंतीरटथ का उज्जैनी, कलिंग का तोसली, दक्षिणापथ का सुवर्णगिरी और प्राच्य या पूर्वी प्रदेश का पाटलिपुत्र। ठीक है, क्या था फ्रेंड्स कि अशोक के अभिलेखों में मौर्य साम्राज्य के कितने पांच प्रांतों का नाम मिलते हैं, पांचों प्रांत है उसका राजधानी है। आगे देखिए फ्रेंड्स कि भाग एवं बलि प्राचीन भारत में राजस्व के स्रोत थे। ठीक है, भाग एवं बलि प्राचीन भारत में राजस्व के स्रोत थे। मौर्य मंत्रिपरिषद में राजस्व एकत्र करने का कार्य समाहर्ता के द्वारा किया जाता था। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, पूछा जाता है कि मौर्य मंत्रिपरिषद में राजस्व एकत्र करने का कार्य कौन करता था, तो समाहर्ता होता था। या तो पूछा जाएगा समाहर्ता से क्या समझते हैं, तो मंत्रिपरिषद, मौर्य मंत्रिपरिषद में क्या करता था, ये राजस्व कर एकत्रित करता था। ठीक है, अंतपाल है जो सीमा रक्षक था, याद रखिएगा समाहर्ता है जो कौन था फ्रेंड्स आपका राजस्व एकत्र करने के लिए, और अंतपाल क्या था, सीमा रक्षक या सीमावर्ती दुर्गों की देखभाल करता था, उसको क्या कहा जाता था, अंतपाल कहा जाता था। फिर आपका है फ्रेंड्स जबकि प्रदेष्टा विषयों या कमिश्नरियों का प्रशासक था। प्रदेष्टा क्या था, तो विषयों या कमिश्नरियों का प्रशासक था। आगे मौर्य युगीन अधिकारी पौतवाध्यक्ष तौलमान का प्रभारी था। देखिए मौर्यकालीन अधिकारी में तौलमान का प्रभारी कौन था, तो पौतवाध्यक्ष उसे कहा जाता था। फिर है फ्रेंड्स पनायध्यक्ष, ठीक है, पनायध्यक्ष था जो वाणिज्य विभाग तथा सुनाध्यक्ष बुच्चड़ खाने के प्रभारी थे। ये दोनों याद रखिएगा फ्रेंड्स, दोनों इंपॉर्टेंट है। ये मौर्य काल में वाणिज्य विभाग कौन देखता था, पन पन्याध्यक्ष, और सुनाध्यक्ष है जो बुच्चड़ खाने के प्रभारी होते थे। जी बुच्चड़ खाने मतलब समझ रहे हैं कसाई घर जहाँ पर कटाई उटाई होता है। मौर्य युग में नगरों का प्रशासन नगर पालिकाओं द्वारा चलाया जाता था। इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि मौर्य युग में है जो नगरों का प्रशासन है जो किसके नगर पालिकाओं के द्वारा चलाया जाता था, जिसका प्रमुख को क्या कहा जाता था, नागरक या पूरम मुख्य कहा जाता था। याद रखिएगा मौर्य युग में नगरों का प्रशासन नगर पालिकाओं के द्वारा चलाया जाता था, उसका प्रमुख को नागरक या पूरम मुख्य कहा जाता था। अगला है यूनानी लेखकों ने बिंदुसार को अमित्रोकेडिज कहा है। यूनानी लेखक बिंदुसार को अमित्रोकेडिज कहा है। विद्वानों के अनुसार अमित्रिकेडिज का संस्कृत रूप है आ, है अमित घात्र, ठीक है, शत्रुओं का नाश करने वाला। तो सभी को पता है फ्रेंड्स बिंदुसार का जो अपना उपनाम अमित घात्र भी है, पहले भी देख चुके हैं। इसका मतलब क्या होता है, शत्रुओं का नाश करने वाला। अमित घात का मतलब होता है शत्रुओं का नाश करने वाला। अगला है आपका फ्रेंड्स पुष्यमित्र शुंग ने एक सौ चौरासी ईस्वी में अंतिम मौर्य शासक बृहद्रथ की हत्या कर शुंग राजवंश की स्थापना की थी। अब क्वेश्चन बन रहा है फ्रेंड्स कि मौर्य वंश के अंतिम शासक कौन था, तो बृहद्रथ था, और इसको पुष्यमित्र सिंह ने एक सौ चौरासी ईस्वी में हत्या कर करके शुंग वंश की स्थापना की थी। तो शुंग वंश के संस्थापक कौन हो गया, पुष्यमित्र शुंग हो गया।
आगे देखिए फ्रेंड्स आपका कि वायु पुराण के अनुसार अंतिम कन्नव शासक सुशर्मा अपने आंध्र जातीय भृत्य सिमुक द्वारा मा, मार दिया गया था। ठीक है, वायु पुराण से ये ज्ञात होता है। वायु पुराण के अनुसार अंतिम कन्नव शासक कौन था? तो सुशर्मा। ये भी याद रखिए, अंतिम कन्नव शासक कौन था? सुशर्मा था। तो अपने आंध्र जातीय भृत्य सिमुक द्वारा मार दिया गया था। गिरनार क्षेत्र में चंद्रगुप्त मौर्य ने सुदर्शन झील खुदवाई तथा अशोक ने इसे ईस्वी पूर्व तीसरी शताब्दी में इसे नहरें निकाले। तो देखिए सुदर्शन झील का खुदवाया था किसने, याद रखिएगा, गिरनार क्षेत्र में चंद्रगुप्त मौर्य, ये क्वेश्चन पूछा जाता है। आगे देखिए फ्रेंड्स, शक क्षत्रप रुद्रादमन के जूनागढ़ अभिलेख में इन दोनों के कार्यों का वर्णन मिलता है। शक क्षत्रप रुद्रादमन के जूनागढ़ अभिलेख में इन दोनों के कार्यों का वर्णन मिलता है। आगे देखिए फ्रेंड्स आपका है कि गुप्त गुप्तोत्तर काल के मंदिर एवं निर्माणकर्ता, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको जरूर याद रखिएगा। तो पुरी का जगन्नाथ मंदिर का निर्माणकर्ता कौन था? तो अनंत बर्मन चोडगंग थे। ठीक है, कोणार्क का सूर्य मंदिर किसने बनवाया था? बार बार पूछा था, नरसिंह देव प्रथम ने प्रथम ने इसका निर्माण कराया था। कंदरिया महादेव का मंदिर किसने बनाया था? तो धंगदेव चंदेल ने बनाया था। कैलाश मंदिर जो एलोरा महाराष्ट्र में फ्रेंड्स कृष्ण प्रथम ने बनाया था। कैलाश मंदिर का निर्माण कृष्ण प्रथम ने कराया था। और एलिफेंटा के गुहा मंदिर का निर्माण राष्ट्र राष्ट्रकूटों ने किया था। तट मंदिर मा मामल्लपुरम तट मंदिर का निर्माण नरसिंह वर्मन द्वितीय ने करवाया था। कैलाश मंदिर जो कांची में पड़ता है नरसिंह वर्मन द्वितीय ने करवाया था। बृहदेश्वर मंदिर तंजौर का जो बृहदेश्वर मंदिर है उसका निर्माण राज राज प्रथम ने किया था। उसके बाद है मुक्तेश्वर मंदिर जो कांची में पड़ता है, कांचीपुरम में आपका नंदी वर्मन द्वितीय ने किया था। वैकुंठ पेरुमाल मंदिर का निर्माण नंदी वर्मन द्वितीय ने किया था। महाबलीपुर के एकास्मक रथ मंदिर का निर्माण नरसिंह वर्मन प्रथम ने किया था। तो ये वीडियो को पॉज करके एक बार आप लोग जरूर इसको रिवीज कर, रिवीजन कर लीजिएगा फ्रेंड्स, सभी को याद कर ले, सभी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, अब देखिए आगे अगला पॉइंट है आपका फ्रेंड्स कि स्ट्रैटो द्वितीय ने शीशे के सिक्के जारी किए थे। अगर वंश के पूछा जाए तो सातवाहन वंश ने सर्वप्रथम शीशे के सिक्के जारी किए थे। ऐसा स्ट्रैटो द्वितीय ने शीशे के सिक्के के जारी किए थे। उसके बाद में है फ्रेंड्स आपका कि उत्तर पश्चिम भारत में स्वर्ण सिक्कों का प्रचलन इंडो ग्रीक यानी हिंद यवन राजाओं ने करवाया था। ठीक है, उत्तर पश्चिम भारत में स्वर्ण सिक्कों का प्रचलन इंडो ग्रीक यानी हिंद यवन राजाओं ने करवाया था, जबकि इन्हें नियमित एवं पूर्ण रूप से प्रचलित कराने का श्रेय कुषाण शासकों को जाता है। देखिए हिंद यूनान पहला है जो आपका इंडो ग्रीक हिंद यवन राजाओं ने सोने स्वर्ण सिक्का का प्रचलन करवाया था, लेकिन इसे नियमित रूप से पूर्ण रूप से प्रचलित करवाने की श्रेय आपका कुषाण शासकों को दिया जाता है सोने के सिक्के का। फिर आगे कुषाण यूची कबीले से संबंधित थे। ये कुषाण थे जो कौन सा यूची कबीले से संबंधित थे। कुषाण शासक कनिष्क के सिक्कों पर बुद्ध का अंकन मिलता है। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है फ्रेंड्स, कुषाण शासक कनिष्क के सिक्कों पर किसका मिलता है अंकन? तो बुद्ध का अंकन मिलता है। कुषाण शासकों में किम कडेफेसिस, विम कडेफेसिस ने सर्वप्रथम सोने के सिक्के जारी किए थे। कुषाण शासकों में भी आप देखिएगा विम कडिफेसिस ने सर्वप्रथम सोने के सिक्के जारी किए थे। कनिष्क के सारनाथ बौद्ध अभिलेख की तिथि कितना है? इक्यासी ईस्वी है। कनिष्क के सारनाथ बौद्ध अभिलेख की तिथि कितना है? तो इक्यासी ईस्वी है। अगला पॉइंट आपका है फ्रेंड्स कि भारत में राष्ट्रीय कैलेंडर के रूप में शक संवत को अपनाया गया है। सभी को पता है शक संवत का प्रारंभ अठहत्तर ईस्वी में कनिष्क ने किया था। ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, ठीक है। तो शक संवत को अपनाया गया है फ्रेंड्स भारत में राष्ट्रीय कैलेंडर के रूप में। इसका जो शुरुआत किसने किया था? तो अठहत्तर ईस्वी में कनिष्क ने किया था। अश्वघोष कनिष्क के राजकवि थे, ये इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है, ठीक है, कि अश्वघोष किसके राजकवि थे? तो आपका कनिष्क के राजकवि थे, ठीक है। एक कनिष्क के शासनकाल में ही चतुर्थ बौद्ध संगीति का आयोजन कश्मीर के कुंडलवन में हुआ था, ये भी याद रखिएगा। सौंदरानंद बुद्धचरित तथा सारिपुत्र प्रकरण अश्वघोष की प्रमुख रचनाएं हैं, ठीक है, याद रखिएगा। अश्वघोष जो कनिष्क के राजकवि थे, सौ सौ सौंदरानंद बुद्धचरित के लेखक भी अश्वघोष है, ठीक है। एक हर्षचरित है, याद रखिएगा। तो हर्षचरित के जो लेखक है वाणभट्ट है फ्रेंड्स, और ये बुद्ध चरित है, इसका जो लेखक है अश्वघोष है। सौंदरानंद के भी लेखक अश्वघोष है, और उसके बाद में फ्रेंड्स आपका सारिपुत्र प्रकरण है, इसका भी है जो अश्वघोष है। तो याद रखिएगा, कंफ्यूज नहीं होगा फ्रेंड्स। एक है आपका हर्षचरित के वाणभट्ट है और बुद्ध चरित का अश्वघोष है। अश्वघोष, नागार्जुन, पार्श्व तथा चरक ये चारों ही कनिष्क के दरबार से संबंधित है, बहुत इंपॉर्टेंट है। अश्वघोष भी हो गया फ्रेंड्स, नागार्जुन जिसे भारत का आइंस्टीन कहा जाता है, ये भी कनिष्क के दरबार में थे। पार्श्व तथा चरक भी थे जो आपका कनिष्क के दरबार में संबंधित थे। पतंजलि ने पाणिनि की अष्टाध्यायी पर महाभाष्य की रचना की थी, ठीक है, याद रखिएगा। कुषाण शासक कनिष्क के काल में कला क्षेत्र में दो शैलियां का विकास हुआ था। कुषाण के शासनकाल में कला क्षेत्र का दो शैली, गंधार शैली हुआ था और मथुरा शैली हुआ। अब ये क्वेश्चन देखिए कैसे पूछेगा, देखिए आपका ये रिवीजन है फ्रेंड्स, एक तरह से आपको बहुत सारे इसमें पता है, लेकिन एक बार देख लेने से क्या है, थोड़ा सा माइंड में जो आ जाता है। तो पूछा जाता है कि गंधार शैला और मथुरा शैली का विकास कौन सा काल में हुआ था, तो कुषाण शासक कनिष्क के काल में हुआ था, याद रखिएगा, ठीक है। कुषाण शासक कनिष्क के काल में गंधार शैली और मथुरा शैली का विकास हुआ था। भारतीय और यूनानियों आकृति की सम्मिश्रण शैली गंधार शैली है। देखिए ये पूछा जाता है गंधार शैली से आप क्या समझते हैं, तो गंधार शैली है वो भारतीय और यूनानियों आकृति की सम्मिश्रण शैली इसे गंधार शैली कहते हैं, याद रखिएगा। और गंधार कला में सदैव हरित स्तरित या शिष्ट चट्टान का प्रयोग ही मूर्तियां बनाने के लिए किया जाता था, ठीक है। गंधार कला शैली में एक तरह का शैली था फ्रेंड्स गंधार शैली, जिसमें भारतीय और यूनानियों आकृति की सम्मिश्रण शैली है। और गंधार कला में आपका सदैव हरित स्तरित या शिष्ट चट्टान का भी प्रयोग किया जाता था। कुषाण काल में बाल विवाह की प्रथा प्रारंभ हुई थी, इंपॉर्टेंट पॉइंट है फ्रेंड्स। आपका जो बाल विवाह का प्रथा है जो कुषाण काल से ही आपका शुरू हो गई थी। शुंग वंश का अंतिम राजा कौन था? देवभूति, ये पूछा जाता है। शुंग वंश का अंतिम राजा देवभूति अपने आमत्य वासुदेव के षड्यंत्रों द्वारा मार डाला गया था। ठीक है, देवभूति थे शुंग वंश के, उसके अमात्य थे जो प्रधान होते थे, वासुदेव के षड्यंत्रों के द्वारा मारा गया था। ठीक है फ्रेंड्स, अब देखिए अगला पॉइंट है वासुदेव। वासुदेव ने जिस नवीन राज्य राजवंश की नींव डाली वह कन्नव या कनवायन कणवायन नाम से जाना जाता है। यहाँ पर देखिएगा फिर समझिएगा कि शुंग वंश का अंतिम राजा कौन था? देवभूत देवभूति था। और ये अपने आमत जो वासुदेव था ना, इसके षड्यंत्रों के द्वारा देवभूत मारा गया था। जब देवभूति मारा गया उसके बाद में वासुदेव ने आपका कन्नव वंश की स्थापना किया था। तो याद रखिए कन्नव वंश के संस्थापक कौन था? तो वासुदेव था। अगला पॉइंट है आपका कि सातवाहनों की वास्तविक राजधानी कहाँ थी? प्रतिष्ठान या पैठन में अवस्थित थी। बिल्कुल है, सातवाहनों का जो वास्तविक राजधानी कहाँ था? तो प्रतिष्ठान या पैठन में थी। पुराणों में इस राजवंश को आंध्र नृत्य या आंध्र जातीय भी कहा गया है। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, सातवाहन वंश को पुराणों में क्या कहा गया है? तो आंध्र मृत्य या आंध्र जातीय भी कहा गया है। कलिंग का चेदी वंशीय शासक खारवेल प्राचीन भारतीय इतिहास के महानतम सम्राटों में से एक थे। ठीक है, तो याद रखिए फिर कलिंग का चेदी वंशीय शासक खारवेल प्राचीन भारतीय इतिहास के महानतम सम्राटों में से एक था। ओडिशा प्रांत के भुवनेश्वर से तीन मील की दूरी इस दूरी पर स्थित उदयगिरी पहाड़ी के हाथी गुफा से खारवेल का एक बिना तिथि का अभिलेख प्राप्त हुआ है। ठीक है, ये हाथी गुफा है जो आपका राजा खारवेल से संबंधित, याद रखिएगा। गुप्त वंश के बारे में फ्रेंड्स आपका 275 से 550 ईस्वी तक शासन किया, गुप्त शासन चला। इस वंश की स्थापना लगभग 275 ईस्वी में किसने किया था? तो श्रीगुप्त के द्वारा किया गया था। गुप्त वंश का प्रथम शक्तिशाली शासक चंद्रगुप्त प्रथम था, जिसने 319 से 335 ईस्वी तक शासन किया था, चंद्रगुप्त प्रथम। उसके बाद में फ्रेंड्स आपका चंद्रगुप्त ने अपनी महत्ता सूचित करने के लिए अपने पूर्वजों के विपरीत विपरीत महाराजा धीराज की उपाधि धारण की थी। चंद्रगुप्त प्रथम ने महाराजा धीराज की उपाधि धारण की थी। ठीक है फ्रेंड्स, तो आज तक आज इतना ही है फ्रेंड्स। नेक्स्ट वीडियो में फिर आपका पाँच पांचवा पार्ट लेकर के मैं मिलूंगा फ्रेंड्स। तो अभी प्राचीन इतिहास है जो घटना चक्र का सार संग्रह है फ्रेंड्स, जो नया प्रकाशन नया बुक नई बुक में आई है, तो जल्द ही आपको समाप्त हो जाएगा। उसी तरह से फ्रेंड्स सभी विषय का मैं धीरे धीरे रिवीजन करवा दूंगा, इससे आप काफ़ी हद तक आप लोग का रिवीजन हो जाएगा फ्रेंड्स। तो चलिए साढ़े आठ बजे मैं रोज़ लाइव क्लास लेता हूँ फ्रेंड्स अपने चैनल पे, साढ़े आठ बजे आप लोग लाइव क्लास में जरूर जुड़िएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो देखने के लिए थैंक यू, धन्यवाद।